हेलो गाइस, मैं हूं Aseem Anshu and I welcome you to DNA academy. आज का हमारा वीडियो नोबेल प्राइज़ 2023 इन फिजियोलॉजी और मेडिसिन के बारे में है। इस वीडियो में हम समझेंगे नोबेल प्राइज़ क्या है, क्यों दिया जाता है और उसके पीछे की क्या हिस्ट्री है। ये भी देखेंगे कि 2023 में फिजियोलॉजी या फिर मेडिसिन की फील्ड में किनको नोबेल प्राइज़ दिया गया। हम उनकी डिस्कवरी के बारे में जानेंगे, हम बैकग्राउंड समझ समझने की कोशिश करेंगे इस डिस्कवरी की और उससे रिलेटेड सारे टेक्निकल एस्पेक्ट्स जो कि डिस्कवरी के पीछे की स्टोरी बताती है वो भी हम जानेंगे। तो बहुत कुछ है जानने के लिए, चलिए शुरू करते हैं all about Nobel prize 2023 in physiology और मेडिसिन। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं नोबेल प्राइज़ की हिस्ट्री के बारे में। ये शुरू किया गया था अल्फ्रेड नोबेल के नाम से। सबसे पहली बार नोबेल प्राइज़ की अवार्ड सेरेमनी जो है वो 1901 में हुई थी, जो कि Royal Academy of Music in Stockholm Sweden में हुई थी। वैसे बाद में 1966 में इकोनॉमिक्स को भी ऐड किया गया इसमें। अल्फ्रेड नोबेल एक बिजनेसमैन थे और उनका पूरा फोकस एक्सप्लोसिव्स बनाने में होता था। आ, वो खुद भी एक साइंटिस्ट थे और उन्होंने डायनामाइट का इन्वेंशन किया था 1866 में। उनका निधन 1896 में इटली में हुआ और मरने से पहले उन्होंने अपने विल में अपनी सारी दौलत, अपना सारा वेल्थ अपने नाम के प्राइस के नाम कर दिया। और ये इस कॉज के लिए किया कि दुनिया भर के जितने भी साइंटिस्ट्स हैं जो कि ह्यूमैनिटी के लिए कुछ खास काम कर रहे हैं, उनको रिकॉग्नाइज़ करने के लिए ये प्राइस, नोबेल प्राइज़ शुरू किया। और ये खास करके जो फील्ड्स हैं वो physics, chemistry, medicine, literature and peace में ही शुरू किया था। बाद में इकोनॉमिक्स को भी जोड़ा गया, पर बेसिकली यही थे। तो चलिए देख लेते हैं फिजियोलॉजी या मेडिसिन में नोबेल प्राइज़ 2023 में किनको किनको मिला। आ, सबसे पहले हैं ड्रू वाइजमैन, जो कि अमेरिकन फिजिशियन हैं और इम्यूनोलॉजिस्ट भी हैं। दूसरी हैं कैटलिन कैरिको, जो कि हंगेरियन अमेरिकन बायोकेमिस्ट हैं। ये प्राइज़ इनको न्यूक्लियोसाइड बेस मॉडिफिकेशन के काम के लिए मिला, जिसको कि यूज़ करके बाद में M R N A vaccine against COVID nineteen बनाया गया था। वाइजमैन एंड कैरिको ने R N A R X नाम की कंपनी शुरू की, जिसका कि ऑब्जेक्टिव सिर्फ ये था कि नोवेल आर एन ए थेरेपीज़ को डेवलप किया जाए। जब 2019-20 में कोविड नाइन्टीन पैंडमिक शुरू हुआ तो फाइज़र और मॉडर्ना जैसी कंपनीज़ ने इन्हीं के ही कॉन्सेप्ट के बेस पे कोविड नाइन्टीन वैक्सीन्स को बनाया था। तो आप ये सोच रहे होंगे कि कोविड नाइन्टीन वैक्सीन्स तो कई सारी बनाई गई थी, फिर एमआरएनए वैक्सीन्स को ही नोबेल प्राइज़ के लिए क्यों सिलेक्ट किया गया? तो मैं आपको बता दूँ कि नोबेल प्राइज़ जो है कोविड नाइन्टीन के वैक्सीन के लिए नहीं दिया गया, बल्कि एमआरएनए टेक्नोलॉजी को यूज़ करके वैक्सीन बनाया गया, इस वजह से दिया गया। तो एमआरएनए टेक्नोलॉजी जो है काफ़ी नोवेल टेक्नोलॉजी है, काफ़ी इनोवेटिव टेक्नोलॉजी है और नोबेल प्राइज़ के लिए इनोवेशन और नोवेल्टी बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है। तो आगे हम इस वीडियो में एमआरएनए वैक्सीन्स के बारे में पूरे डिटेल में समझेंगे। पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ कि DNA academy लाइव क्लासेस शुरू करने वाली है बीएससी और एमएससी लाइफ साइंसेस के स्टूडेंट्स के लिए, खास करके वैसे स्टूडेंट्स जो कि जूलॉजी, बॉटनी या बायोटेक्नोलॉजी में पढ़ाई कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी सेमेस्टर में हैं, हम उनके लिए क्लासेस शुरू करने वाले हैं। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं वो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में हमारा टेलीग्राम का लिंक है, उस पर जा कर के वो ज्वाइन कर सकते हैं, सारा सारा अपडेट ले सकते हैं। और वो चाहे तो वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में भी कमेंट कर सकते हैं और जो भी उनकी क्वेरी होगी, जो भी उनका क्वेश्चन होगा, जो भी जानना चाहते हैं, हम अकॉर्डिंगली उनको ज़रूर रिस्पॉन्ड करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं कन्वेंशनल वैक्सीन्स के बारे में। जो अब तक वैक्सीन्स बनाई जाती थी वो कैसे बनाई जाती थी और उनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होता था, क्योंकि एमआरएनए वैक्सीन काफ़ी इनोवेटिव टेक्नोलॉजी है और उसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन भी काफ़ी डिफरेंट है ट्रेडिशनल वैक्सीन्स या उनके अप्रोच से। वैक्सीन्स यूजुअली होस्ट बॉडी के अंदर में इम्यून रिस्पॉन्स को जनरेट करने का काम करती है। वैक्सीन्स में हम लोग ज़्यादातर डेड या अटेन्यूएटेड पैथोजन को इंट्रोड्यूस करते हैं। अटेन्यूएट अटेन्यूएटेड का मतलब ये होता है कि जो कि कम हार्मफुल होता है, या फिर ये कहें कि वीक पैथोजन होता है जो जो कि हमारी बॉडी में आकर के हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम उसके रिस्पॉन्स में एंटीबॉडीज़ बनाना शुरू करता है और उस पैथोजन के अगेंस्ट में फाइट करता है। आ, तो होता क्या है कि जब भी आ, कोई भी एंटीजन हमारी बॉडी में आता है तो कोई बी सेल्स या फिर मैक्रोफेजेस जो है वो उसको रिकॉग्नाइज करता है और उनके अंदर में एक स्पेसिफिक मॉलिक्यूल होता है जिसका नाम मेजर हिस्टो कंपैटिबिलिटी कॉम्प्लेक्स होता है, जिसको कि हम लोग एमएचसी भी कहते हैं।
वो प्रेजेंट करता है सेल सरफेस पे और उसको रिकॉग्नाइज करता है टी सेल्स, क्योंकि एमएचसी जो है वो एक जीपीएस की तरह काम करता है, स्पेसिफिक लोकेशन देता है टी सेल को। जैसे कि हम लोग आजकल देखते हैं गाइडेड मिसाइल्स के बारे में, जो कि जीपीएस गाइडेड मिसाइल्स होते हैं, बहुत एक्यूरेट होते हैं, बिल्कुल स्पेसिफिक लोकेशन पे वो टारगेट करते हैं। तो एमएचसी भी बिल्कुल वैसे ही काम करता है, वो टी सेल्स को लोकेशन बताता है कि this is the target for you, और वो टी सेल्स जो है वो आकर के उसके साथ में बाइंड करता है, एम, जो कि ऐसे एंटीजन जो कि एमएचसी के साथ में ऑलरेडी बाउंड है। तो टी सेल्स आते हैं और फिर उसको रिकॉग्नाइज करके बी सेल्स या फिर मैक्रोफेजेस के सेल सरफेस पे उनको रिकॉग्नाइज करते हैं और फिर आगे जो है टी सेल्स बी सेल्स को एक्टिवेट करते हैं और एंटीबॉडीज़ बनाना शुरू करती है हमारी बॉडी। कुछ एग्जांपल्स हैं जो कि कन्वेंशनल वैक्सीन्स में बनाए गए थे, जैसे कि पोलियो है, मीजल्स है, येलो फीवर्स फीवर है। और उन्नीस सौ इक्यानवे में यानी 1951 में मैक्स थेलर को नोबेल प्राइज़ दिया गया था फिजियोलॉजी में ही, जो जिन्होंने कि येलो फीवर के लिए वैक्सीन बनाया था। तो कई बार होता ये है कि कई वायरसेस या फिर पैथोजेंस बहुत जल्दी म्यूटेट होते हैं और उस म्यूटेशन के कारण उनके सरफेस के कुछ प्रोटीन्स जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट होते हैं इम्यून सिस्टम को रिकॉग्नाइज करने के लिए, वो बदलते रहते हैं, जिसके कारण कि एमएचसी मॉलिक्यूल्स उनको प्रेजेंट नहीं कर पाता है। तो इससे बचने के लिए वैक्सीन डेवलपर्स जो हैं होल वायरस को ना यूज़ करते हुए कुछ स्पेसिफिक कंपोनेंट ही यूज़ करते हैं वायरस का आ, अपने वैक्सीन को डेवलप करने के लिए। जैसे कि ह्यूमन पैपिलोमा वायरस और हेपेटाइटिस बी के लिए जो वैक्सीन बनाया जाता है वो वायरस के सिर्फ सरफेस कंपोनेंट को ही यूज़ किया जाता है। और आजकल तो जेनेटिक इंजीनियरिंग की मदद से जो है आ, कुछ ऐसे वैक्सीन्स बनाए जा रहे हैं जो कि काफ़ी डिफरेंट है, इनोवेटिव है। जैसे खास करके इबोला वायरस के लिए जो वैक्सीन बनाया गया था वो उनके कुछ स्पेसिफिक जेनेटिक कोड को, जो कि स्पेसिफिक पार्ट को वो बनाता है, उसको हम लोग ट्रांसफ़र करते हैं एक हार्मलेस कैरियर वायरस में, जो जिसको कि हम लोग वेक्टर कहते हैं, और फिर हम लोग इंट्रोड्यूस करते हैं उसको होस्ट बॉडी के अंदर। तो इससे होता ये है कि जो वेक्टर है वो तो हार्मलेस कैरियर वायरस है, तो उससे हमारी बॉडी के अंदर में कोई इम्यून रिस्पॉन्स आता नहीं है।
पर वो उस वेक्टर के अंदर में स्पेसिफिक जेनेटिक कोड है इबोला वायरस का, जो कि एक्सप्रेस होता है और प्रोटीन बनाता है, और उस प्रोटीन को हमारी बॉडी जो है, हमारी बॉडी के इम्यून सिस्टम जो है उसको रिकॉग्नाइज करती है और उसके लिए हमारी बॉडी में एंटीबॉडीज़ बनाना शुरू कर देती है। इसको समझने के लिए हम लोग इन्फ्लुएंजा वैक्सीन का एग्जांपल लेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इनएक्टिव वायरल पार्टिकल्स है और इस इनएक्टिव वायरल पार्टिकल में मेनली दो सरफेस कंपोनेंट्स हैं जो कि सब सरफेस प्रोटीन्स होते हैं। एक होता है हीमो हीमोग्लूटिनिन, जिसको कि एच ए से डिनोट किया गया है, और एक होता है न्यूरोएमिनिडेज, जिसको कि एन ए से डिनोट किया गया है। हम लोग जो है एच ए को टारगेट करेंगे इस एग्जाम्पल में। जब इसको इंट्रोड्यूस किया जाता है होस्ट बॉडी में, तो सबसे पहले बी सेल्स इसको रिकॉग्नाइज करते हैं एच ए को, और एंटीजन रिसेप्टर के साथ में बाइंड होता है और यहाँ पे फैगोसाइटोसिस होता है। आ, पूरा जो है वो सब कंपोनेंट वायरल का वो कंज्यूम कर लेता है और उसके बाद जो है एमएससी पार्टिकल्स जो हैं वो उसको प्रेजेंट करते हैं अपने सेल सरफेस पे, और फिर टी सेल्स उसको रिकॉग्नाइज करता है और उसके साथ में आकर के बाइंड करता है। फिर टी टी सेल्स जो है लिम्फोकाइंस रिलीज करता है और बी सेल्स जो है प्रोलिफरेट होने लग जाते हैं। तो इसमें से जो है कई कई तरह के बी सेल्स बनने लगते हैं, जैसे कि मेमोरी बी सेल्स और प्लाज्मा सेल्स। प्लाज्मा सेल्स जो हैं वो एंटीबॉडीज़ उसके लिए बनाना शुरू कर देते हैं और बी सेल्स जो है वो मेमोरी में चला जाता है। जब कभी भी इन फ्यूचर उस तरह का एंटीजन फिर से आता है तो उसके लिए हमारा इम्यून सिस्टम रेडी होता है। अगर दूसरे मैकेनिज़्म को देखें तो यहाँ पे जो है मैक्रोफेजेस जो हैं वो रिकॉग्नाइज करते हैं एंटीजेंस को और उसको, उसका फैगोसाइटोसिस होता है, वो पूरा कंज्यूम कर लेते हैं अपने अंदर में एंटीजन को, और फिर एमएचसी की हेल्प से उसको अपने सेल सरफेस पे प्रेजेंट करते हैं, जिसको कि टी सेल्स जो है वो आकर के रिकॉग्नाइज करता है और उसके साथ में बाइंड करता है। फिर जो है टी सेल्स एक्टिवेट होते हैं और प्रोलिफरेट होते हैं, और ये मेनली जो है तीन तरह के टी सेल्स में प्रोलिफरेशन होता है। एक होता है cytotoxic cells, T cells, suppressor T cells और helper T cells. Helper T cells जो है मेनली वो एक्टिवेट करते हैं बी सेल्स को, और कई सारे एंटीबॉडीज़ उसके लिए बनाना शुरू कर देते हैं। कुछ जो है बी मेमोरी बी सेल्स के एक्टिवेशन के लिए भी होता है और कुछ जो है एंटीजन प्रोडक्शन के लिए भी यूज़ होता है। आई होप कन्वेंशनल वैक्सीन्स आपको समझ में आ गया होगा, एक एटलीस्ट ओवरऑल आइडिया हो गया होगा। अब हम लोग आगे देखेंगे एमआरएनए वैक्सीन्स के बारे में। तो एमआरएनए वैक्सीन्स काम कैसे करते हैं? सबसे पहले तो एमआरएनए जो है इंट्रोड्यूस किया जाता है होस्ट बॉडी में, और वो जो एमआरएनए होता है वो किसी खास वायरस के स्पेसिफिक प्रोटीन को बनाता है और वो प्रोटीन वायरस के आउटर मेम्ब्रेन का प्रोटीन होता है। तो एमआरएनए वैक्सीन्स का आइडिया ये है कि जिनको भी ये वैक्सीन दिया जाता है उनको किसी भी वायरस या वायरस के किसी भी कंपोनेंट से एक्सपोज नहीं कराया जाता। जैसा कि हमने ट्रेडिशनल वैक्सीन्स में देखा है कि या तो होल वायरस या वायरस के किसी कंपोनेंट से होस्ट बॉडी को एक्सपोज कराया जाता है, पर इस केस में हम लोग एमआरएनए का यूज़ करते हैं और जब हम एमआरएनए को इंट्रोड्यूस करते हैं होस्ट बॉडी में तो होस्ट बॉडी का जो सेल्स है वो उस एमआरएनए को ट्रांसलेट करता है और वायरल प्रोटीन बनाता है। जब वायरल प्रोटीन बन बनने लगते हैं तब हमारी बॉडी का नॉर्मल इम्यून रिस्पॉन्स जो है वो उसको as a foreign material recognise करता है और फिर हमारी बॉडी जो है वो एंटीबॉडी प्रोड्यूस करना शुरू कर देती है। तो अब हम लोग जान लेते हैं कि एमआरएनए वैक्सीन के डेवलपमेंट का सफ़र कैसा रहा। तो हम ये जानते हैं कि DNA के अंदर जो भी जेनेटिक कोड होते हैं उनका ट्रांसक्रिप्शन होता है और उस ट्रांसक्रिप्शन से एमआरएनए बनते हैं और फिर वो एमआरएनए जो है फाइनली प्रोटीन बनते हैं। तो नाइनटीन एटीज़ में सबसे पहली बार इन विट्रो ट्रांसक्रिप्शन का डेवलपमेंट होता है, जिसकी मदद से कि हम लोग लैबोरेटरी के अंदर में एमआरएनए को बन सिंथेसाइज कर सकते हैं, चाहे किसी भी सीक्वेंस का हो या चाहे किसी भी लेंथ का हो, हम लोग लैब में ही उसको तैयार कर सकते हैं। तो एमआरएनए टेक्नोलॉजी के ऊपर काफ़ी लंबे समय से काम चल रहा था। इनफैक्ट नाइनटीन नाइन्टीज़ से ही एमआरएनए टेक्नोलॉजी के ऊपर काम हो रहा था और जब से इन विट्रो ट्रांसक्रिप्शन की टेक्निक आई, एमआरएनए टेक्नोलॉजी के ऊपर काम और तेज़ी से बढ़ गया। सबसे पहली बात जो है mRNA in vitro transcribed mRNA को एनिमल के ऊपर में टेस्ट करके देखा गया और ये पाया गया कि वो काफ़ी अनस्टेबल है और उसको जो है एक लिपिड इनकैप्सुलेशन की ज़रूरत है। बिना लिपिड इनकैप्सुलेशन के वो स्टेबल नहीं था। तो बायोकेमिस्ट कैटलिन कैरिको जो कि नाइनटीन नाइन्टीज़ से इसके ऊपर काम कर रही थी, उन्होंने ये भी देखा कि इन विट्रो सिंथेसाइज्ड एमआरएनए जब भी होस्ट बॉडी में इंट्रोड्यूस किया जाता तो होस्ट बॉडी के अंदर में इन्फ्लामेटरी रिएक्शंस शुरू हो जाते और जो एमआरएनए है उस वो रिजेक्ट हो जाता, उसका ट्रांसलेशन नहीं हो पाता था। तो एक बार इन विट्रो ट्रांसक्रिप्शन हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले लीनियर डीएनए फ्रैगमेंट लेते हैं जो कि हमारा डिज़ायर्ड सीक्वेंस होगा डीएनए का। फिर उसमें उसको जो है हम लोग सेपरेट करते हैं आरटीपीसीआर में और प्रमोटर सीक्वेंस ऐड करते हैं। प्रमोटर सीक्वेंस जो कि टी फोर फेज का प्रमोटर सीक्वेंस होगा और उसमें जो है T four T seven phage का ही आरएनए पॉलीमरेज भी लगेगा और फिर हम लोग आरटीपीसीआर में ही इसका इलोंगेशन करते हैं या फिर एक्सटेंशन के प्रोसेस को करते हैं। तो जब हमारा इलोंगेशन हो जाएगा और हमारा डीएनए टेम्पलेट तैयार हो जाएगा तब हम इन विट्रो ट्रांसक्रिप्शन रिएक्शन शुरू करेंगे। सबसे पहले हम डीएनए लेंगे, वही डीएनए जिसको अभी हमने इलोंगेट किया है, हमने टेम्पलेट तैयार किया है। अब उस टेम्पलेट पे जो है T seven R N A polymerase और न्यूक्लियोटाइड्स ऐड करेंगे। फिर पीसीआर में ही हम आरएनए ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस शुरू करेंगे। इसके अंदर T seven R N A polymerase जो है वो फंक्शन करता है और ट्रांसक्रिप्शन शुरू करता है। फिर थर्ड स्टेप में हम प्यूरिफिकेशन करेंगे। प्यूरिफिकेशन के लिए हम लोग डीएनएस का यूज़ करते हैं। डीएनएस जो है वो सारे डीएनए को डिग्रेड कर देता है और सिर्फ रह जाता है हमारे सॉल्यूशन में आरएनए, जिसकी कि हम हमारी ज़रूरत है। फिर आरएनए का प्यूरिफिकेशन शुरू करेंगे। आरएनए प्यूरिफिकेशन के लिए हम लोग इलेक्ट्रोफोरेसिस का यूज़ कर सकते हैं, क्रोमेटोग्राफी का यूज़ कर सकते हैं या फिर किसी और मेथड का भी यूज़ कर सकते हैं जबकि प्यूरिफिकेशन के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। तो अब तक हमने देखा इतने सारे चैलेंजेस आ रहे थे एमआरएनए टेक्नोलॉजी को डेवलप करने के लिए। जैसे कि हमने देखा कि एमआरएनए जो है अनस्टेबल होता था, उसको स्टेबलाइज करने के लिए लाइपेज इनकैप्सुलेशन की ज़रूरत पड़ रही थी। फिर एक बार हमने ये भी देखा कि एमआरएनए जब होस्ट बॉडी में डाला गया तो इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स भी जनरेट हो जाता था। तो ये ब्रेक थ्रू मिला कैसे? तो हुआ ये कि कैटलिन कैरिको जो है वो यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया में काम कर रही थी और उसी यूनिवर्सिटी में ड्रू वाइजमैन भी काम कर रहे थे, जो कि वहाँ पे इम्यूनोलॉजिस्ट थे और वो डेंड्राइट सेल्स पे काम कर रहे थे। तो जब ड्रू वाइजमैन ने कैटलिन कैरिको के एमआरएनए टेक्नोलॉजी के आइडिया के बारे में सुना तो वो काफ़ी इंटरेस्टेड हुए और कैरिको के साथ कोलैबोरेशन में काम करना शुरू कर दिया। तो इन दोनों ने ये नोटिस किया कि होस्ट बॉडी का इम्यून सिस्टम जो है वो इन विट्रो सिंथेसाइज्ड एमआरएनए को फॉरेन मटेरियल की तरह रिकॉग्नाइज कर रहा है, जिसके कारण कि डेंड्राइट सेल्स एक्टिवेट हो रहे हैं और इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स शुरू हो रहा है। तो जब भी वो मैमलियन सेल्स के एमआरएनए को होस्ट बॉडी में इंट्रोड्यूस करते थे तो होस्ट बॉडी का इम्यून रिस्पॉन्स उसको फॉरेन सब्सटेंस की तरह रिकॉग्नाइज नहीं करता था। पर जब भी इन विट्रो सिंथेसाइज्ड एमआरएनए को होस्ट बॉडी में इंट्रोड्यूस करते थे तो इम्यून रिस्पॉन्स उसको फॉरेन मटेरियल की तरह रिकॉग्नाइज करता था। तो ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन बन गया था कि आखिर क्या है जो कि होस्ट बॉडी का immune system in vitro mRNA और मैमलियन सेल्स के एमआरएनए को बहुत ही आसानी से डिस्टिंग्विश कर पा रहा था और इन विट्रो एमआरएनए को फॉरेन सब्सटेंस की तरह रिकॉग्नाइज करता था, पर मैमलियन सेल्स के एमआरएनए को फॉरेन सब्सटेंस की तरह रिकॉग्नाइज नहीं करता था। कुछ तो ऐसी प्रॉपर्टी थी या कुछ ऐसा वो मिस कर रहे थे जिससे ये पता चल सके कि होस्ट बॉडी का इम्यून रिस्पॉन्स किस वजह से डिफरेंट टाइप्स ऑफ एमआरएनए को वो डिस्टिंग्विश कर पाता है। यूजुअली आरएनए में चार बेसेस होते हैं जिसको कि ए यू जी सी हम कहते हैं, जो कि DNA के ए टी जी सी के बराबर होता है। तो नेचुरली मैमोलियन सेल्स के अंदर में एमआरएनएज बहुत ही कॉमनली केमिकली मॉडिफाइड होते हैं, यानी कि उनके बेसिस जो हैं केमिकली मॉडिफाइड होते रहते हैं, जबकि इन विट्रो एमआरएनए में ऐसा नहीं होता। और ये बात ये दो साइंटिस्ट्स जानते थे और यहीं पे आता है स्टोरी में टर्निंग पॉइंट। तो अब इन दोनों ने एमआरएनएस के अलग-अलग वेरिएंट्स बनाए और हर वेरिएंट के अंदर अलग-अलग केमिकली मॉडिफाइड बेसिस डाले और फिर मिल गया ब्रेक थ्रू। उन कई वेरिएंट्स में से एक वेरिएंट, एक एमआरएनए वेरिएंट जो था वो रिकॉग्नाइज नहीं होता एज अ फॉरेन सब्सटेंस और होस्ट सेल्स जो है उनको एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो आइडिया ये था कि वो एमआरएनए, वो स्पेसिफिक एमआरएनए जो कि किसी वायरस, वायरल कंपोनेंट या प्रोटीन, सरफेस प्रोटीन को बनाता है, उस एमआरएनए को होस्ट सेल्स जो हैं वो एक्सेप्ट कर लें और फिर उनको ट्रांसलेट करके वो वायरल प्रोटीन्स बनाना शुरू करें, जिससे कि बॉडी जो है उस वायरल प्रोटीन्स के अगेंस्ट में एंटीबॉडीज़ बनाएंगी। पर क्योंकि वो उनके बेसिस जो थे वो केमिकली मॉडिफाइड नहीं थे, इस वजह से वो होस्ट बॉडी का इम्यून रिस्पॉन्स ही उनको पहले ही रिजेक्ट कर दे रहा था और उनके अगेंस्ट में इन्फ्लामेटरी रिएक्शन शुरू हो जा रहे थे। तो एमआरएनए जो था वो खुद एक फॉरेन मटेरियल की तरह रिकॉग्नाइज होने लग गया। तो फाइनली एक वेरिएंट के काम करने के कारण उन्हें पता चला कि केमिकली मॉडिफाइड बेसिस डालने के बाद ही हम लोग एमआरएनए को वैक्सीन की तरह यूज़ कर सकते हैं, तभी वो जो है होस्ट सेल के अंदर में जाएगा और ट्रांसलेट होकर के वायरल प्रोटीन बनाएगा। और उस वायरल प्रोटीन के अगेंस्ट में हम जो होस्ट बॉडी का नेचुरल इम्यून सिस्टम है वो एंटीबॉडीज डेवलप करना शुरू करेगा। अगर आपको नेचुरल आरएनए बेस्ड मॉडिफिकेशंस के बारे में नहीं पता है तो ये एक पेपर है, इसका लिंक जो है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रखा होगा, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो अब तक जो है लगभग 170 से ज़्यादा आरएनए मॉडिफिकेशंस के बारे में आइडेंटिफाई किया जा चुका है। कई सारी जो आइडेंटिफाइड आरएनए बेस्ड मॉडिफिकेशंस हैं इस पेपर में आपको दिख जाएंगे केमिकल स्ट्रक्चर्स के साथ में, आप जा कर के इसको डिटेल में पढ़ सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं अनमोडिफाइड एमआरएनए यानी कि इन विट्रो एमआरएनए, जब उसको इंट्रोड्यूस किया गया होस्ट बॉडी में तो वो इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स जनरेट हो गया और जब बेस को मॉडिफाई करके एमआरएनए में डाला गया, होस्ट बॉडी में जब डाला गया, one of the examples are pseudouridine, ये एक केमिकली मॉडिफाइड बेस होता है, तो जब उसको डाला गया होस्ट बॉडी में तो इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स जनरेट नहीं हुआ। तो एमआरएनए वैक्सीन्स कैसे काम करते हैं, एक एग्जांपल से हम लोग समझ लेते हैं। कोविड नाइन्टीन की ही वैक्सीन को एग्जांपल लेकर के समझते हैं। जब भी एमआरएनए वैक्सीन इंट्रोड्यूस किया जाता है होस्ट बॉडी में, तो होस्ट बॉडी के जो सेल्स हैं वो उसको एक्सेप्ट करते हैं एमआरएनए को, और फिर जो है कोविड नाइन्टीन के ही स्पाइक्स जो हैं वो तैयार हो जाते हैं, जो कि प्रोटीन्स होते हैं। वो सिर्फ जो है एमआरएनए ट्रांसलेट होता है और प्रोटीन में बनता है, और जो कि कोविड नाइन्टीन स्पाइक्स दिखाया जा रहा है। और फिर जो है इम्यून सेल्स उसको, उसको रिकॉग्नाइज करता है और एंटीबॉडीज़ बनना शुरू हो जाते हैं।
तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। Take care and keep the fighting spirit alive.